कि पूछा कि क्या रिजन था जिसकी वैसे आपकी क्रिंडी चेंज भी तो इस बॉड्कास्ट में वह भी बात करेंगे पिछले पॉड्कास्ट में आप लोगों ने बहुत और प्यार सपोर्ट दिया मुझे 50,000 लोगों ने वह देख लिया एंस्टाग्राम पे और पूरानी दौन किड्णी निकाल दी होंगी और जो नई किड्णी है वह लगा दी होगी तो इसकी वैज़ेसे लोगों ने सोचा होगा कि शायद बॉड़ी में आव एक किड्णी है तो एक का रिजन तो मुझे समझ में आता है लेकि बहुत ही कम ऐसे लोग तो जिन्नों ने करना बिल्कुल ना भूलना और आप मुझे कमेंट करके बता भी सकते हैं इन फूचर आपको भी पॉड्कास देखना चाते हैं किसी में वारे में ओके तो अभी किड्नी ट्रंस्प्रेंट को और मुस्ट 2.5 मन्त हो चुका है तो और सब कुछ बहुत ही अच्छा चल रहा है आज के टायम पे भी यहां में चया लिटर पानी पीता हूँ अपनी डाइट का बहुत ध्यान रख रहा हूं अपने दवायों को बहुत ध्यान रख रहा हूँ और मेरे दमाग में कोश्चन नीए तो अब उसका बौड़ी में कोई काम नियों निकाल दिया जाएगा और नह नहीं किर्णी होती है वो नीचे की साइड में राइट साइड में लगती है ब्लैडर के पास में डॉक्टर साथ अमांडमेंट था तो मैंने ऐसे ही उनसे पूछ लिया दोक्टर ने मुझे से बोला कि हम सर्जेन दोक्टर ने बताया और जो मेरे नेफ्रो की दोक्टर थे उन हाँ पर है अपनी जगे वही पर ही देएँगी वह तो खराब है ना वह तो काम नहीं कर रही है चैर नहीं कर रहे है यहीं एक unique है यह कं तो यही एक रीजन था फिर डॉक्टर ने मुझे बताया कि आपको एक प्रॉब्लम के अंदर यह बाद पता चली थी मुझे जब बाइपसी मेरी हुई थी उसका नाम मुझे ध्यान निया मैं स्क्रीन पर लिख दूँगा उसका नाम थोड़ा सा अजीव था मुझे ध्यान न करी है मतलब बहुत ही कम इवन आउट अफ इंडिया में भी को रिया में अमेरिका में दो तीन बंदों मिली है तो यह एक रेर प्रॉब्लम है जिसकी वैसे खराब होती है अब नॉन रिसेर्च वाले बेसिकली तो उस टाम तो मैं भी थोड़ा डर गया था भाई यह क्या च कर सकते हैं और बहुत आराम से खेल सकते हैं तो जैसे कि यहां पर मेरा जो एसेटस है वो डिया कर सकते हैं मैंने कर लिया तो आप भी करिए जाके फॉन पर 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 सकते हैं मैंने कड़ लिया तो आप भी बात वी जाना पड़ेगा तो वह हमानी है ठीक रहेगा प्राउब्लम जैंटिक नहीं है लेकिन इस इस फिर ट्रांस्प्रांट के लिए जाना पड़ेगा तो हमने डिसाइड करा फिर डॉक्टर से मैंने पूछ पुरानी किर्णी क्या होगा तो डॉक्टर ने बदाया पुरानी कुछ नहीं होगा वह जहां पर है अपनी जगह पर हैंगी हम पुरानी क्रिणी अंटिल अनलस तब तक नहीं निकालते हो या तो उसमें किसी तरीके का गलाव हो पस पढ़ जाए या फिर प्रॉब्लम हो पाफ चनकालने का और वाके ही जो की निकाल निकालनी का उपरेशन होता है और और को बोड़ी से री क्यारे को काफी काफी नहीं होता है तो डॉनों को यह मैं को स्टाइटर में एक साथ लिए ता में लगाएगा ऐसे हुआ था तो यह भी एक बहुत complicated होता है और होता है मतलब काफी चीजे होती हैं इसके अंदर भी काफी ड़क्त में जाऊँगा मैं मेरी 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 बॉड़ी में तीन किड्निया दो किड्नी मेरी ही है जो अभी शायद डॉक्टर ने मुझसे बोला था कि आफ्टर 90 डेज वह काम करना बिल्कुल बंद कर देंगी जो 10-20% कर रही है बाकी सारा लोड नई पर आ जाएगा तो अलमुस्ट तीन वहीन होने व चीक है तो अभी मेरे लाश्ट भी कर रहा है था वह बिल्कुल नॉर्मल की रिपोर्ट थी और आज ही मेरी क्रेटिंग लेवल की रिपोर्ट आई है और हीमोगलोवीन की काफी तो सब कुछ ठीक है रिपोर्ट वगरा ठीक है अभी के टाइम पे एंड वन मोर तिंग मैं इ हानी पड़ती है और उसके बाद दोस्काम हो जाती है काफी लेमिटेड दवाया रहती है और वह उन दवाये के वैसे क्रेटीन ऊपर नीचे हो जाता है मेरा भी हुआ था ऑपरेशन थेटर में एक आ गया था फिर 1.20, 1.40, 1.6, 1.4, 1.3 अब एक टाइम पर 1.2 है तो आज ह ही मेरी रिपोर्ट आई थी तो नॉर्मल है हीमोगलोविन भी ठीक हो चुका है और काफी मुझे अच्छा फील हो रहा है यूरीन आउट्पूट भी ठीक है मेरा तो मतलब बेसिकली यह है कि जिस तरीकर सोचाता है आवर्थिं इस गोई और प्लैन के अकोर्डिंग अहला क बनाता हूं इस लाव में कुछ नहीं करता हूं हाला कि अगर अभी की मेरी थिंकिंग की बात करूं तो सब कुछ ठीक है का फिलोग मुझे डियम करते हैं इंस्टा पर बोलते हैं कि हमारे ट्रांस्प्रांट होने वाला हम क्या जाएं इसके लिए नहीं जाएं या फिर 2-100 से जाएं दी ट्रांसप्लांट पेशिएंट हैं 200 से जाएंट और उसमें मैं देखता हम नोटिस करता हूं कुछ लोगो चार साल होग और उसको छह साल कुछ पांस साल सब ठीक हैं बादेगो हम कोशिच कर सकते हैं बागे सब वाले कहां तो यह मैं मेरे को लगा कि मेरे क में बात करनी चाहिए क्योंकि काफी लोग की confusion रहती है तो भाई मेरी बॉड़ी में है तीन क्रिंडिया एक नीचे की साइड है दो उपर की साइड है उपर वालों कोई काम नीचे वाले का सारा गाम है यह है बिसिकली और मैं खाता हूँ इम्नो सप्रेशन बोलते हैं शायद हाँ वो टैबलेट्स काता हूं सोबा साम जिससे मेरी इम्मूनिटी लिमिट में रहे कहीं वो किर्णी को रिजेक्ट ना करें तो यह था है आज का पॉड़कास्ट और शायद मैंने सारी चीज़े कवर करी हैं और सबसे बड़ी बाद पे कि कोशिश करता रहूँगा थैंक्यों मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक लिए गुड़ बाइन टेक कियर